दोस्तों, एक गुरुकुल में बच्चे आए पढ़ने के लिए, सीखने के लिए। वहाँ के गुरु बड़े समझदार थे। अब बच्चे बहुत छोटे नहीं थे, थोड़े बड़े थे, कुछ सीख के ही आए थे। तो गुरु ने पहले दिन सब बच्चों को इकट्ठा करा, अपने सामने बिठाया, खूब सारी पत्तियाँ इकट्ठी कर ली, हर पत्ती पे एक कार्य लिख दिया। फिर उन्होंने एक एक करके सब बच्चों को बुलाया, शिष्यों को बुलाया, एक एक पत्ती उन्हें उठाने को बोला। किसी पत्ती पे लिखा था कि रोज कुएँ से आधे घंटे आपने पानी भरना है। किसी पत्ती पे लिखा था कि रोज आधे घंटे पहाड़ पे चढ़ने का प्रयास करना है। किसी पत्ती पे लिखा था रोज आधे घंटे जबरदस्त वर्जिश करनी है। किसी पत्ती पे लिखा था रोज आधे घंटे नए शब्दों को सीखना है, उनका ज्ञान लेना है। इस तरीके से हर पत्ती पे अलग-अलग कार्य लिखा हुआ था, जिसको निरंतर बच्चों ने एक साल तक रोज आधे घंटे करना है। फिर गुरु ने उनको समझाया कि ये कोई टेस्ट नहीं है, परीक्षा नहीं है, सिर्फ एक कमिटमेंट है, एक वादा है कि साल भर तक रोज आधे घंटे ये कार्य आप अपनी खुशी से करोगे, कमिटमेंट से करोगे। कोई बच्चों पे प्रेशर नहीं था, इसलिए बच्चे खुशी-खुशी मान गए। उन्होंने अपने गुरु से वादा कर दिया कि हम आधे घंटे नित्य ये कार्य करेंगे। उसके बाद गुरु ने अपनी जो नॉर्मल एजुकेशन होती है, शिक्षा होती है, वो प्रारंभ कर दी, बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया। बच्चों पे कोई प्रेशर तो था नहीं, तो उन्होंने अगले दिन से आधे घंटे वो कार्य करना शुरू कर दिया। शुरू में बहुत धीरे-धीरे करा, ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन जैसे वो धीरे-धीरे करने लगे, सीखने लगे कुछ, उनका इंटरेस्ट बना और डेडिकेशन से काम करने लगे। फिर चीज़ें समझ में आने लगी, काम करना आसान लगने लगा, तो और ज़्यादा काम करने लगे। धीरे-धीरे प्रभाव पड़ने लगा और कोई प्रेशर नहीं था, कोई टेस्ट नहीं था, तो बच्चे खुशी-खुशी उन कामों को करते जा रहे थे। इसी तरह एक पूरा साल बीत गया। एक सुबह गुरु ने सब बच्चों को फिर से इकट्ठा किया, पढ़ाई नहीं कराई, उनसे ये बोला कि आज तुम्हारी प्रतिस्पर्धा होगी, कंपटीशन होगा। जो जो टास्क, जो जो कार्य अलग-अलग पत्तियों पे लिखे थे, वो सारे कार्य सब बच्चों को करने हैं। एक एक करके उन्होंने सारे कार्य सब बच्चों से कराए। जैसे सब बच्चों को पहाड़ पे चढ़ाया, तो जिस बच्चे को पहाड़ पे चढ़ने का कार्य मिला था, रोज आधे घंटे करना था, वो सबसे तेज स्फूर्ति के साथ बिना थके पहाड़ पे चढ़ गया। फिर सबसे कुएँ से पानी भरवाया। जिसको कुएँ से पानी भरने का कार्य मिला था, सबसे आसानी से सबसे जल्दी उसने पानी भर लिया। शब्दों का टेस्ट हुआ तो जिस बच्चे को रोज शब्द सीखने थे, सबसे ज़्यादा शब्द उसे ही आते थे, काफ़ी ज़्यादा शब्द आते थे। बाकी बच्चे देख के आश्चर्यचकित हो गए। इस तरीके से जिस बच्चे को जो कार्य रोज आधे घंटे करने को मिला था साल भर के लिए, वो सब बच्चों से उस कार्य में काफ़ी आगे निकल गया। सबको देख के आश्चर्य हुआ। जब प्रतिस्पर्धा खत्म हुई, गुरु ने सब बच्चों को बिठाया और उनसे बोला, बच्चों, सिर्फ़ आधे घंटे हर दिन तुमने एक काम किया, तुम्हें भारी नहीं पड़ा होगा। मैंने ये भी बोल दिया था कि कोई टेस्ट नहीं होगा, कोई परीक्षा नहीं होगी, तो तुम पर कोई बोझ भी नहीं आया होगा। तुमने धीरे धीरे एक शुरुआत करी होगी और जहाँ तुम नित्य वो काम करने लगे, थोड़ा थोड़ा सीखने लगे, आत्मविश्वास बढ़ने लगा, चीजें समझ में आने लगी, तुम इंप्रूव करते गए। धीरे धीरे जैसे ही तुम्हारा आत्मविश्वास बढ़ता गया, तुम और ज्यादा स्फूर्ति से उस कार्य को करने लगे और आसानी से सीखने लगे, तुम्हारी गति और बढ़ गई। इस तरीके से साल भर में बिना एहसास करे, बिना बोझ लिए तुम बहुत कुछ सीख गए। जिस बात का आज तुम्हें एहसास हो गया होगा जब तुम उस कार्य में सब बच्चों से आगे निकल गए और काफी आगे निकल गए। तो बच्चों, मैंने तुम्हें ये कार्य इसलिए दिए, ये समझाने के लिए दिए कि आज मैं तुम पे एक बहुत बड़ा बोझ डाल दूँ कि एक साल के अंदर अंदर तुम्हें पहाड़ चढ़ना सीखना है, परीक्षा होगी, तुम हार मान लोगे, डर जाओगे, कोशिश ही नहीं कर पाओगे, अपना लक्ष्य देख के घबरा जाओगे और कुछ नहीं कर पाओगे। लेकिन रोज नियम से थोड़े थोड़े समय एक कार्य अगर करना हो जिसकी कोई परीक्षा भी नहीं होनी, सिर्फ आपका वादा है, कमिटमेंट है कि आपने वो कार्य करना है, तो आपने वही बड़ा कार्य करके दिखा दिया, सीख के दिखा दिया बिना किसी बोझ के, आसानी से, सिर्फ नित्य उस काम को करके। ये ताकत होती है किसी भी काम को हमारे रोजमर्रा रूटीन में हर दिन जीवन में ऐड करने की, शामिल करने की। तो सब बच्चे आज मुझसे वादा करेंगे कि जब तक जियोगे नित्य आधे घंटे किसी भी अच्छे काम को, अच्छे कार्य को, जिससे आपको कुछ सीखने को मिल रहा है, बेहतर बनने को मिल रहा है, इंप्रूव होने को मिल रहा है, दुनिया की समझ आ रही है, आगे बढ़ पा रहे हो, ऐसा कार्य नित्य आधे घंटे आपने जीवन भर करना है। एक कार्य से संतुष्ट हो गए तो दूसरा कार्य पकड़ लेना है। अब चूँकि बच्चों ने देख लिया था आधे घंटे का कमाल कि आधे घंटे नित्य एक काम को करके कितना वो सीख पा रहे हैं, तो वो आसानी से अपने गुरु की बात मान गए और उनसे वादा कर दिया। दोस्तों, इस कहानी का मॉरल ये है जो हमारी रूटीन लाइफ होती है ना, प्रतिदिन हम जीवन जीते हैं, उसमें अगर आपने कोई भी अच्छी एक्टिविटी थोड़े ही टाइम के लिए बिना किसी स्ट्रेस के, बिना किसी मोटिव के ऐड कर ली, इंक्लूड कर ली, जैसे सिर्फ आधे घंटे वर्जिश करनी है, वॉकिंग करनी है, आधे घंटे नए वर्ड सीखने हैं, आधे घंटे अच्छी किताब पढ़नी है, आधा घंटा कोई भी हॉबी परस्यू करनी है, कुछ सीखना है, पढ़ाई करनी है, सिर्फ आधा घंटा किसी नई चीज के लिए इंप्रूवमेंट ओरिएंटेड, जिससे आप बेहतर बन पाओ, आपने अगर रोज दे दिया बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, बिना रिजल्ट ओरिएंटेशन के, बस करते जा रहे हो, तो शुरू शुरू में तो आप बोर होगे, मन नहीं करेगा, लेकिन धीरे धीरे जब आप वो कार्य करते रहोगे करते रहोगे तो आप अपने आप मोमेंटम गेन कर लोगे, बहुत कुछ सीख जाओगे, इंटरेस्ट भी बन जाएगा और धीरे धीरे काफी कुछ सीख जाओगे, इतना इंप्रूव कर जाओगे कि आप सोच भी नहीं सकते थे। दोस्तों, एक दिन में इंसान बहुत ऊंचा पहाड़ नहीं चढ़ सकता, और सोचोगे भी ऐसा करने का तो कुछ भी नहीं कर पाओगे, डर के पीछे हट जाओगे। लाइफ में हमेशा स्लोली चेंजेस लाने हैं, प्रतिदिन कोई भी अच्छा कार्य करना है, रेगुलरली करना है, बिना एक्सपेक्टेशन के करना है, धीरे धीरे अपने आप बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा और काफी इंप्रूव कर जाओगे। तो दोस्तों, ये एक ऐसी MAGICAL टिप है कि रोज आधा घंटा किसी भी नई चीज को, किसी भी अच्छी चीज को, अपने आप को बेहतर करने वाली, इंप्रूव करने वाली उस चीज को आपने देना है, बिना सोचे समझे देना है, रूटीन का पार्ट बनाना है, उसको स्किप नहीं करना। धीरे धीरे आपकी आदत बन जाएगी और आप बहुत आगे बढ़ जाओगे। Thank you दोस्तों।